स्वागत है आपका STUDY WITH MATH पर। फ्रेंड्स, आज की एक लेटेस्ट और बहुत बड़ी अपडेट आ रही जो आपके RRB NTPC और RRC group D के एग्जाम से रिकॉर्डिंग आ रही है। फाइनली फ्रेंड्स, क्या तक बहुत सारे थे, उनके मन में केवल एक ही डाउट था कि जो NTPC का एग्जाम होने वाला है वो क्या 15 से 23 दिसंबर के बीच में अब जब मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम होगा तो NTPC का एग्जाम कब होगा। फ्रेंड्स, उसी से रिलेटेड जो है तो आपके ईस्टर्न RAILWAY की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक जो है तो नोटिस जारी किया गया, जिसमें बताया गया कि आपका जो एग्जाम NTPC का एग्जाम है वो कब से स्टार्ट होगा, उसका जो है तो कब तक शेड्यूल आएगा, या फिर आपका जो इसका एडमिट कार्ड है वो कब तक जारी किया जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स क्या है कि आपको मैं बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट हैं उनके मन में ग्रुप डी के एग्जाम से रिकॉर्डिंग भी है, तो उसके लिए भी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आई थी। इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करूंगा आपका जो NTPC और ग्रुप डी का एग्जाम है वो कब तक हो सकता है। इसलिए फ्रेंड्स आप बिना स्किप किए वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना, क्योंकि RAILWAY EXAM से जुड़ी हुई पल पल की अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि आपको पता है मैं डेली कम्युनिटी गाइडलाइंस पर जो आपकी NTPC exam से रिगार्डिंग जीके के जो है तो एक एक से दो आपके लिए डेली क्वेश्चन शेयर करता हूँ। उनमें से जो है तो आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए उन्हीं में से फ्रेंड्स मैंने जो आपके लिए एक दिन पहले जो मैं कल की डेट में जो क्वेश्चन शेयर किया था उसमें ये देखा जाए तो लगभग 3100 स्टूडेंटों ने, 3100 स्टूडेंटों ने जो उसमें जो है तो अपना कमिटमेंट दिया है, उसका रिप्लाई किया था। उसमें क्वेश्चन क्या था फ्रेंड्स, देखिए, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ है, ये आप देख सकते हैं। ये जो है तो NTPC 2016 में प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया था। इसका जो आपका राइट आंसर होगा वो राइट आंसर आपका होगा बांग्लादेश, क्योंकि फाइनली आप पहली बार देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारे स्टूडेंट हैं वो काफ़ी अच्छी यहाँ पर जो है तो ज़बरदस्त इसका इन्फॉर्मेशन दिए और उन्होंने 94% स्टूडेंट हैं जिन्होंने इसका जो है तो राइट आंसर दिया। यदि आप देखेंगे तो 1% स्टूडेंटों ने जो इसका नेपाल भी आंसर दिया है, लेकिन फाइनली फ्रेंड्स आपका नेपाल आंसर नहीं होगा। इसका यदि आंसर देखा जाए तो क्या हो जाएगा, बांग्लादेश। यदि आप भी अपने जो है तो अपना जो जनरल नॉलेज है यदि आपका भी स्ट्रांग करना चाहते हैं तो आप जाकर STUDY WITH MATH की कम्युनिटी गाइडलाइंस में जाइए और वहाँ पर देखिए मैं डेली जो है तो क्वेश्चन शेयर करता हूँ और वहाँ पर जिस क्वेश्चन को शेयर किया हूँ उसका आप रिप्लाई दे सकते हैं। अब आइए आपको आगे दिखाते हैं आपके एग्जाम के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन बताई गई है। फाइनली फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ईस्टर्न RAILWAY की मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। यदि मैं आपके लिए ये देख सकते हैं जो डेट आई है ये 10 नवंबर की ये डेट है, नौ बजकर तीस मिनट पर जब मैं आपके लिए ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई, मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में बताने वाला हूँ। फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको एक बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट हैं उनके मन में केवल एक ही सवाल आता है कि सर हमारे जो है तो टेस्ट में मार्क्स इंक्रीज नहीं हो रहे हैं, उसके लिए हम क्या करें। तो फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, यदि आपके टेस्ट जो आप ऑनलाइन टेस्ट दे रहे हैं आपके टेस्ट सीरीज में यदि मार्क इंक्रीज नहीं हो रहे हैं तो आपका जो भी टॉपिक जो आपका टॉपिक पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है तो आप उसको प्रिपेयर करिए और जैसे ही आपका टॉपिक वो कंप्लीट हो जाता है तो उसकी आप कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए। जैसे आपके मैथ के टॉपिक है, यदि आपका कोई मैथ का टॉपिक कंप्लीट नहीं है तो उसको आप प्रिपेयर करिए। उसके बाद उस टॉपिक के आप, आप कोशिश करिए फिफ्टी हंड्रेड सौ से पचास से सौ क्वेश्चन आप उसके लगाइए और जैसे ही आप पचास से सौ क्वेश्चन लगा लेंगे तो आपका वो टॉपिक काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। और आप क्या करेंगे, उसके बाद आप जो है तो वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और आपका डेफिनेटली आपका जो है तो नंबर मार्क इंक्रीज होने लगेंगे आपके जो है तो टेस्ट में। तो फ्रेंड्स आपको टेस्ट में इस तरीके से अपने मार्क इंक्रीज करना है। और फ्रेंड्स बहुत सारे स्टूडेंट हैं, उनके मन में सवाल है जो आपका RRC ग्रुप डी का जो है तो वो एप्लीकेशन स्टेटस कब तक जारी किया जाएगा। तो फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आपका जो RRC ग्रुप डी का एप्लीकेशन स्टेटस है वो आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग आपका जब एग्जाम होने वाला हो उसके आसपास जो है तो आपका एप्लीकेशन स्टेटस जारी किया जाएगा। अब फ्रेंड्स आपको मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पर जो आपका नोटिस आया उस नोटिस में क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई आपके जो है तो एनटीपीसी और ग्रुप डी के एग्जाम से रिकॉर्डिंग। तो फाइनली फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, आप इसको नीचे क्लिक करके आएंगे तो देखिए क्या आता है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपके सामने जो यहाँ पर जो नोटिस है वो ओपन होकर आ चुका है। इस नोटिस में क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई मैं आपको दिखा रहा हूँ। Government of India, ministry of railway, railway recruiting board Bhopal. Friends जो है तो आपका आपको पता होगा एनटीपीसी और ग्रुप डी की एग्जाम से रिलेटेड आपकी जो कंपनी है वो कौन सी कंपनी काम कर रही है, वो आपकी आरआरबी भोपाल काम कर रही है, उसी से रिलेटेड यहाँ पर बताया गया। आप नेम ऑफ वर्क देख सकते हैं, engaging exam conducting agency to conduct multiple stage of computer based test and all other related service to like processing of result panel and railway recruiting board of various post of Indian Railway level one seventh CPC pay matrix thousand centralise employment notification CN number zero one two zero one nine. यहाँ पर फ्रेंड्स इससे रिलेटेड आपका बताया गया कि आपका जो एनटीपीसी का एग्जाम है उसके रिगार्डिंग यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई कि आपका जो कंपनी एग्जाम कराने वाली है आपका इंगेज इंगेजिंग कंपनी जो है तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई। तो आपका अप्रॉक्सीमेट बहुत सारे स्टूडेंट रहते तो उनके मन में सवाल था कि हमारा जो वेंडर है वो अभी तक डिसाइड हुआ है या फिर नहीं हुआ, हमारी जो भर्ती की प्रक्रिया है वो कब तक में कंप्लीट हो जाएगी, उसके बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन है। अप्रोक्सीमेट कॉस्ट यदि आप देखेंगे तो उसके लिए जो आपकी भर्ती की प्रक्रिया है वो उसको पूरी तरह से कंप्लीट होने में जो आपका है एनटीपीसी के तीन सौ तिरपन पॉइंट नाइन एट जो है करोड़ उसका जो है तो जीएसटी सहित आपका जो है तो वहाँ पर चार्ज लगने वाला है। इसके अलावा इसके जो नॉन रिफंडेबल कॉस्ट है, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स आपको पता है जो कंपनी लेगी उसके लिए कुछ नॉन रिफंडेबल कॉस्ट होगा, वो कितना होगा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। इसके अलावा फिर address of office publishing internet, इसको कौन सी जो ऑफिस है वो कौन सा एड्रेस है इसको जो पब्लिश कर रही है वो कर रही है railway recruiting board, eastern railway colony near Bhopal. यहाँ पर जो है तो आपको ईस्टर्न रेलवे भोपाल जो है तो इसके लिए जो है तो ऑफिस पब्लिश कर रही है। इसके लिए आपको मनी डिपॉजिट करने के लिए बताया गया, यदि आप मनी डिपॉजिट करेंगे उसके लिए आपको यहाँ पर पाँच लाख रुपए जो है तो पचास लाख रुपए यहाँ पर जो है तो आपको मनी डिपॉजिट करने के लिए है। फ्रेंड्स फाइनली जो एक बहुत बड़ा जो आपके लिए ये चीज़ आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया कि आपका जो complete period of the work, यहाँ पर जो आपकी ये भर्ती प्रक्रिया है, आपकी ये जो पूरी भर्ती प्रक्रिया है उसको कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा। तो फाइनली फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं आपकी पूरी भर्ती प्रक्रिया को कंप्लीट होने में दो ईयर का टाइम लगेगा एनटीपीसी का। तो आप मान सकते हैं कि आपका यदि एनटीपीसी के एग्जाम 2021 में जनवरी के 2021 में यदि स्टार्ट होता है तो आपकी जो ज्वाइनिंग है वो फ्रेंड्स आपकी 2023 के आसपास जनवरी में आपकी ज्वाइनिंग की जाएगी। उसके पहले आपको डायरेक्टली RAILWAY ने बताया कि आपकी भर्ती प्रक्रिया को जो पूरी प्रोसेस है वो कंप्लीट होने में आपको दो साल लग जाएंगे। इसके अलावा आपका ये टेंडर के लिए पुरानी चीज़ें हैं जो आपको शायद इन्फॉर्मेशन होगी, क्योंकि आपको पता है कि आपका जो एनटीपीसी के एग्जाम का वो उसकी प्री बिड कॉन्फ्रेंस हो चुकी, उसकी टेक्निकल बीड से हो चुकी, उसकी फाइनेंशियल बीड होनी बाकी है। फाइनेंशियल से पता चलेगा आपका जो एग्जाम है वो कौन सी कंपनी करा रही है, क्योंकि फ्रेंड्स अभी तक जो आपका एग्जाम है वो कौन सी कंपनी करा रही है इसके रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंटों के मन में सवाल है क्या उनका एग्जाम जो है तो वो टीसीएस ही करवाएगी या फिर टीसीएस नहीं करवाएगी। तो फाइनली फ्रेंड्स आपके ज़्यादातर संभावना या देखा जाए तो आपकी कंपनी का जो है तो टीसीएस ही करवाएगी, क्योंकि इसके लगभग बहुत ही संभावना है, क्योंकि आपके जो पुराने एग्जाम है RAILWAY के वो टीसीएस ही करवाई है। जैसे आपको पता होगा एएलपी का है, इसके अलावा आपका आरपीएफ का हो रहा था, इसके अलावा आपका जो ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था वो सभी टीसीएस ही कराएगी। तो ये पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि आपका जो है तो एनटीपीसी और आपका RRC ग्रुप डी का एग्जाम भी टीसीएस ही कराएगी। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पर आपके RAILWAY EXAM से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने सभी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। फिर भी यदि आपके मन में कोई डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट को रिप्लाई करूँगा। फ्रेंड्स मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट अपडेट के साथ। STUDY WITH MATH पर।